दोनों कंपनी के रिजल्ट्स जो हैं वो मार्केट के दोरानी आये हैं इसी कारण से जो एक कंपनी लार्ज क्याप है वो लगबग गिर्चुकी के धाई परतिसत और दूसरी कंपनी जो मिड़ कैप है वो गिर्चुकी है लगबग पहुने दो परतिसत तो ऐसा क्या बहुत ज कित्रा क्वार्टर यानि कि दिसम्बर 2020 का एंडिंग क्वार्टर क्वार्टर वहां से करेंगे जो फॉर्मेट में हम चीजे देखेंगे टोटल इंकम कितने आई है उसके बाद नेट प्रोफिट कितना है और तीसरी चीज जो हम देखेंगे वो रहेगा EPS यानि कि अर्निंग पर सेर अभी इसमें क्या चेंजिज आएं तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ASEAN पेंट में जो लगबग धाई प्रतीसर से ज़्यादा की गिरावट आई है मार्केट के दोरानी रिजल्ट आए है तो क्या इतने वीक रिजल्ट आए है क्या तो सबसे पहले यदि ASEAN पेंट की बात करें यहाँ पर टोटल इंकम की दिसंबर एंडिंग यानि की करेंट क्वाटर में 8,723 क्रोल की इंकम निकल कर आई है जो की पिछले क्वाटर में सितंबर 2022 में एंडिंग में 8,553 क्रोल की इंकम थी 8,523 क्रोल की income बढ़कर हुई है 8,723 क्रोल की growth है लेकिन unexpected भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा growth आ गई ठीक है अब यदि comparison करते हैं last year same quarter से December 2021 का तो December 2021 में 8,599 क्रोल की total income थी यानि कि 8600 क्रोल की मोटा मोटा income थी जो कि अब बढ़कर हुई है 8723 क्रोल की लगबग 122 क्रोल का income में जो है revenue में यानि की total income में growth हुई है तो growth कम है as per company large cap company बहुत सांदार company है लेकिन इस quarter में as compared to last year same quarter growth कम दिखाई दे रही है देख लेते हैं कि net profit में कितनी growth निकल कर आई है net profit के क्या हाल यहाँ पर company के है तो net profit profit for the period 1097 क्रोल का निकल कर आया है ACN paint के case में December 2022 इंडिंग quarter में ठीक है इससे पिछले quarter में 803 क्रोल का profit था तो 803 क्रोल से 1097 यहाँ पर दो जबदस्त ग्रोथ है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन यदि बात करते हैं last year same quarter December 2021 तो December 2021 quarter में 1031 क्रोल की income थी net profit यानी की और अभी कितना हुआ 1031 क्रोल का बढ़कर 1097 क्रोल का तो दिखिए यदि पिछले quarter के बराबरी भी यहाँ पर net profit में ग्रोथ दिखाई जाती तो company जरूर अभी हो सकता है 0.5% negative की जगा एक दिन में आपको 0.5% positive की चलांग दिखा सकती थी लेकिन बाद में बताऊँगा की आपको as aacnpaint के shareholder हो या फिर इसको खरीदना चाहते हो तो आपको क्या करना चाहिए आप देख लिकते हैं की EPS में क्या परिवर्तन है तो यहाँ पर current quarter में EPS है 11.19% का इस से पिछले quarter में था 8.16% का और जी last year same quarter में 10.69% का EPS था तो यहाँ पर EPS में भी उसी हिसाब से reflection आपको हमेशा देखने को मिलेगा यदि result यानि कि net profit बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तो of course आपका जो EPS भी बहुत शांदार तरीके से बढ़ता हुआ दिखाई देगा लेकिन यहाँ पर इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं आई है तो वही इसी के हिसाब से last quarter के मुकाबले तो EPS में बढ़ोतरी है लेकिन last year same quarter के मुकाबले मामूल इसी बढ़ोतरी आपको EPS में देखने को मिलेगी तो यहाँ पर यदि आपके पास ACN Paint के सेर से तब आपको क्या करना चाहिए मैं बोलूँगा यदि आपने ACN Paint के सेर 52 week high price पर भी खरीदा हुआ है जो कि वहाँ से लगबग अभी 13-14% सेर डाउन हो रखा है तब भी आपको चिंता करने की कोई ज़रूत नहीं है ACN Paint जैसा सेर बलकि आप इस समय इसको एवरेज कर सकते हो 13-14% के डिसकाउंट पर मिल रहा है तो सीधा सीधा आपको ये 13-14% का रिटन बनाने की अपर्चनिटी अभी दे रहा है तो यहाँ पर आप एवरेज कर सकते हो यदि आपके पास फंड है और नुकसान में बीचने वाला सेर बिलकुल भी नहीं है बहुत ही शांदार कंपनी है पहतरी इन प्रोड़क्ट है एकस्पोजर इसका मल्टीपल ये सेग्मेंट जो है बढ़ा रहे धरे-धरे जैसे की paint industry से लेकर ओ ये kitchen designing, kitchen manufacturing में भी काम जो है करते है अब चलते हैं दूसरी company में जिसके बारे में मैंने पिछले 2-3 दिन पहले एक video डाल कर आपको update किया था कि ये company आपको discount पर मिल रही है यदि आप return बना चाहते हो 100 term में तब इसमें आप entry ले सकते हो तो उस company का नाम है जैसे कि आपको पता है happiest mind ठीक है तो happiest mind का सेर भी यदि बात करें अभी लगबग 1.7% down है result आने के बाद तो क्या happiest mind के भी result बहुत ज़्यादा कम जोर आए है तो result पर चलते है happiest mind के result भी इसी crispy तरीके से हम लोग देख लेते हैं happiest mind के case में भी same रहेगा हमारा जिलल्ट को देखने का नजरीया पहले total income देखेंगे current quarter उससे पहले पिछला quarter सितमबर 2022 फिर last year same quarter से comparison करेंगे यहाँ पर जो result की seat है उसमें value दी है lakhs में यानि कि लाक में दी है मैं आपको जो है करोड में convert करके बताऊंगा सारी value तो यहाँ पर यहाँ पर यही बात करते हैं total income की current quarter में happiest mind की income निकल कर आई है 374 करोड की इससे पिछले quarter में happiest mind की income थी 369 करोड की यानि कि पिछले quarter के मुकाबले यहाँ पर थोड़ी सी growth देखने को मिल रही है happiest mind की total income में यदी बात करते हैं last year same quarter December 2021 292 करोड की income थी 292 करोड की income बढ़कर होई 374 की तो यहाँ पर तो अच्छे हरसी ग्रोथ है कोई यसी दिक्कत वाली बात नहीं है अब देखते हैं यहाँ पर total यानि कि net profit कितना आया profit for the period कमपनी को कितना मिलाया कमपनी की जेम में कितना आने वाला है ठीक है तो December ending quarter में लगबग 57 करोड का profit निकल कर आया है इससे पिछले quarter में 69 करोड का लगबग profit था यानि कि profit में decline है अब profit में decline क्यों होगा यहाँ पर expense में बढ़ोतरी है लेकिन expense adjustment होने के बाद जो net profit निकल कर आया है वो last quarter से कम निकल कर आया है यही करण है कि happiest mind के share में आपको गरावट देखने को मिल रही है अब देख लेते हैं कि last year same quarter के मुकाबले net profit कितना निकल कर आया है तो अभी जैसे मैंने बताया लगबग 57 करोड का profit December 22 करेंट quarter में आया है निकल कर last year December 21 के दिबात करें लगबग 49 करोड का profit था तो 49 करोड का profit अभी हो गया है 57.58 का तो यहां पर तो profit में भी growth है लेकिन पिछले quarter के मुकाबले गिरावट है ठीक है अब चलते ही EPS में क्या change आया है 4.02 प्रतेसत का EPS अभी current quarter का है पिछले quarter में 4.15 का था और यदि बात करें December 22 में तो 3.44 का EPS बढ़कर हो गया है 4.02 तो मामूली सी बड़ोतरी है लेकिन company का size भी mid cap का है लगबग 12.13 क्रों के company का size है तो जैसे company का size है और यहां पर result ठीक ठाक है कोई इतने भी खराब result नहीं है पिछले quarter को देखकर एदि consider करोगे तो थोड़े से down है लेकिन चिंता करने वाली बात नहीं है company कहीं नहीं जा र सोड टर्म में कुछ भी हो सकता है हो सकता है आज happiest mind के share में आपको दिख रहा है कि लगबग 1.5% की गिरावट है और इशीन पेंट में लगबग 2.5% की गिरावट है तो कली उचाल आ सकता है रिवरसल आ सकता है लेकिन हो सकता है यह गिरावट जो है अगले एक महीने दो मह इने आपको परिशान करे लेकिन सोड टर्म के लिए रहेगी लोंग टर्म के लिए पर्मानेंट कुछ भी नहीं है मार्केट में ना तो पर्मानेंट आपका share एक green zone में रहेगा और ना ही पर्मानेंट आपका यदि अच्छी कंपनी है तो वो red zone में रहेगी तो दोनों कंप अधि परसंद आईए वीडियो तो करिपा करके लाइक जुरूर करें बाकी लोगों के साथ साजा आवजसे करें थाइंक्यू सो मच जैहिन जैमारत नमस्कार